इस वीडियो में हम गणित कक्षा दस, गणित मनोहर रे के प्रश्नों को हल करेंगे, जिसमें हम प्रश्नावली एक बी के प्रश्न संख्या दस तथा उसके आगे के प्रश्नों को हल करेंगे। इसके लिए हमें प्रश्न संख्या दस दिया गया है कि व्याख्या कीजिए कि सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह प्लस तेरह, दूसरी संख्या दी है सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे तीन गुणे दो गुणे एक और प्लस पाँच भाज्य संख्याएँ क्यों हैं। तो हम आएंगे हल, जिसमें पहला लेंगे, दिया है नंबर एक वाला इसमें कि सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह प्लस तेरह दिया है, तो दोनों में से हम क्या करेंगे, तेरह कॉमन ले लेंगे, बचेगा क्या, सात गुणे ग्यारह, और यहाँ से तेरह कॉमन ले लिए तो एक आया, तो ये बना तेरह गुणे ग्यारह सते सतहत्तर, यानी सतहत्तर प्लस वन, तो ये बन गया अठहत्तर, तो तेरह गुणे अठहत्तर हो गया। अब ये एक भाज्य संख्या है, चूँकि ये तेरह से कटेगी, तो जो एक भाज्य संख्या है, भाज्य संख्या है। अब हम दूसरा लेते हैं, तो दूसरा है सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक प्लस पाँच, इन दोनों में से हम पाँच को कॉमन लेंगे, तो पाँच कॉमन हो जाएगा, सात गुणे छः गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, और पाँच कॉमन ले लिए तो एक बचा, ये मिला पाँच गुणे, तो यहाँ मिला चार तिहाई बारह दूना चौबीस, और चौबीस में हम गुणा करेंगे छः का, तो छः चौक चौबीस यानी अभी सात बचा है, छः चौक चौबीस चार हासिल दो, छः दूनी बारह और दो चौदह हो गया, और प्लस वन बचा है, तो ये बना पाँच गुणे सात चौक अट्ठाईस की आठ हासिल दो, सात चौक अट्ठाईस दो तीस की शून्य हासिल तीन, सात एक सात तीन दस हो गया, प्लस एक बचा है, पाँच गुणे एक जुड़ जाएगा तो एक जीरो जीरो नौ आ जाएगा। ये भी संख्या चूँकि देख रहे हैं पाँच से कट रही है, इसलिए ये भी एक भाज्य संख्या है, यानी मिला जो एक भाज्य संख्या है।
भाज्य संख्या है। तो ये दोनों संख्याएँ हमारी भाज्य हैं। क्यों भाज्य हैं? हमने दिखाया कि ये तेरह से कटेगा और ये पाँच से कटेगा। अगला है प्रश्न संख्या ग्यारह कि किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को अठारह मिनट, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को बारह मिनट लगते हैं। मान लीजिए वे दोनों एक ही स्थान पर और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा दिशा में चलते हैं तो कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे? तो कितने समय बाद पुनः मिलेंगे, अर्थात कम से कम समय में कब मिलेंगे? तो यहाँ बना हल। पुनः मिलने का मतलब है यानी कितने समय बाद पुनः मिलेंगे, तो इसका मतलब हो गया कम से कम, कम से कम कितने समय बाद। तो कम से कम कितना समय का मतलब हो गया एलसीएम ज्ञात करना है। अधिक से अधिक होता तो वहाँ पर एच सी एफ होता, तो कम से कम एलसीएम तो हमें निकालना है अट्ठारह का और बारह का खंड करके एलसीएम। तो दो तिहाई छः त्रिक अठारह हो गया, दो दूनी चार तिहाई बारह बना। अब एलसीएम निकालेंगे तो एक दो मिलेगा और एक तीन मिलेगा, बाकी जो संख्याएँ बची हुई हैं तीन दो उसको भी लिख लेंगे। तो दो तिहाई छः त्रिक अठारह दूना छत्तीस मिनट बाद यही आपका आंसर हो जाएगा। तो आंसर आया छत्तीस मिनट। अगला है प्रश्न संख्या बारह। नीचे दी गई आकृति में x और y के मान ज्ञात करना है। तो इस टाइप के प्रश्न में हमेशा इन दोनों का गुणा करके ये y के बराबर होगा, फिर इन दोनों का गुणा करेंगे तो इसके बराबर होगा और इन दोनों का गुणा करेंगे तो इसके बराबर होगा। तो यहाँ y का मान निकालना है, हम नीचे से हल करते हुए जाते हैं तो हल में मिल जाएगा कि y बराबर तो पाँच गुणे तेरह तो तेरह पच्चे पैंसठ हो गया, एक आंसर मिल गया। दूसरा हमने कहा इन दोनों का गुणा करके तब ये पाएंगे, तो अगर हम पैंसठ रख करके तीन का गुणा करेंगे तो एक सौ पंचानवे आ जाएगा। लेकिन हमें <clears throat> यहाँ से निकालना है x का मान, तो हमें मिल जाएगा x बराबर तीन गुणे एक सौ पंचानवे। तो तीन पचे पंद्रह की पाँच हासिल एक, तीन नवा सत्ताईस, एक अट्ठाईस की आठ हासिल दो, तीन एक का तीन दो पाँच। तो हमारा अगला आंसर जो मिलेगा यक्स बराबर पाँच सौ पचासी। तो यक्स बराबर मिला पाँच सौ पचासी और y बराबर मिल गया पैंसठ, यही हमारा आंसर हो गया। अगला आएंगे प्रश्न संख्या तेरह। तेरह में दिया है कि व्याख्या कीजिए कि क्या सात गुणे तेरह गुणे ग्यारह प्लस ग्यारह और सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो प्लस तीन भाज्य संख्याएं हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, तो पहली संख्या हम ले रहे हैं सात गुणे तेरह गुणे ग्यारह और ये बराबर हो जाएगा, सॉरी, तो हमें मिल जाएगा सात गुणे तेरह गुणे ग्यारह प्लस ग्यारह। तो दोनों में से हम ग्यारह कामन ले लेंगे तो बचेगा सात गुणे तेरह और प्लस वन। तो ये बन गया ग्यारह गुणे तेरह सते इक्यानवे और प्लस वन, तो ये बना ग्यारह गुणे बानवे। चूँकि यह संख्या ग्यारह से कट रही है इसलिए यह भाज्य संख्या है, इसलिए यह भाज्य संख्या है, भाज्य संख्या है। अब हम अगर दूसरे की बात करें तो दूसरा है सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक और प्लस तीन। तो तीन दोनों में है तो दोनों में से हम तीन को कॉमन ले लेंगे तो बचेगा सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे दो और गुणे एक, और जहाँ से तीन कॉमन ले लिए वहाँ एक बचा।
तो तीन ये बना पाँच चौक बीस दूनी चालीस, यानी चार छंग चौबीस, अर्थात सात गुणे दो सौ चालीस आया और प्लस वन मिला। तो तीन गुणे सात शून्य शून्य में एक जोड़ेंगे एक आएगा, सात चौक अट्ठाईस हासिल दो, सात दूनी चौदह, दो सोलह हो गया। तो हमें मिला कितना, तीन गुणे एक हज़ार छः सौ इक्यासी आया, अर्थात यह भी संख्या तीन से विभाज्य है, यानी तो इसलिए मिला कि यह संख्या भाज्य है। यह संख्या भी हमें क्या मिली, भाज्य। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि दोनों संख्याएं हमारी भाज्य संख्याएं हैं। अगला आ जाएंगे प्रश्न संख्या चौदह। तो नीचे दी गई आकृति में करा एक्स वाई जेड के मान ज्ञात कीजिए, दिया है एक्स बराबर। तो इस प्रकार के प्रश्नों में हमने कहा था कि ये दोनों का गुणा करेंगे तो ये आएगा, फिर इन दोनों का गुणा करेंगे तो ये आएगा, फिर तीन और वाई का अगर हम गुणा करते हैं तो ये मिल जाएगा, और फिर अगर हम इन दोनों का गुणा करते हैं तो ये यक्स मिलेगा। तो हम चलते हैं पहले सात गुणे जेड के पास, यानी नीचे से हल किया जाता है इसमें, तो हल में मिलेगा कि सात गुणे जेड बराबर, क्योंकि इन दोनों का गुणा होगा तो ये आएगा एक सौ इकसठ। अब सात का भाग दे देंगे तो एक सौ इकसठ बटे सात, तो सात दूनी चौदह हो गया, दो बचा सात त्रिक इक्कीस, तो एक आंसर हमें मिल गया। अब दूसरा मान हमें निकालना है y का, तो हमें मिल जाएगा यानी y बराबर, y बराबर इन दोनों का गुणा होगा, अर्थात सात गुणे एक सौ इकसठ बनेगा। तो सात एक का सात, सात छंग बयालीस की दो हासिल चार, सात एक का सात चार ग्यारह। तो दूसरा हमें z के बाद y का मान ग्यारह सौ सत्ताईस मिल जाएगा। अब अगली संख्या है, हमें मान निकालना है x का। X का मान यहाँ से मिलेगा क्योंकि इसी में से दोनों बना हुआ है, तो इन दोनों का गुणा करेंगे तो x आ जाएगा। तो x बराबर मिल जाएगा दो गुणे तैंतीस इक्यासी, तो बना दो एक का दो, दो अठे सोलह की छः हासिल एक, दो तिहाई छः एक सात, दो तिहाई छः, यानी यह यक्स का मान मिला। तो आंसर में क्या मिला हमें कि यक्स बराबर, आंसर हमारा बना यक्स बराबर सड़सठ बासठ, वाई बराबर मिला ग्यारह सत्ताईस और जेड बराबर मिल गया तेईस। यही तीनों हमारे आंसर हो गए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।